Good morning to all of you. Myself Shakeel Ahamad, Assistant Professor Botany, Government PG College Sawai Madhopur. प्रिय विद्यार्थियों, आज हम पेपर थर्ड के topic basic body plan of flowering plant का अध्ययन करेंगे। पुष्पीय पादपों की मूलभूत शरीर संरचना के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये flowering plants क्या होते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, ऐसे पादप जिनमें जनन के दौरान, रिप्रोडक्शन के दौरान फ्लावर्स का निर्माण होता है, flowering plants कहलाते हैं। पुष्प में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जननांग उपस्थित होते हैं, जिनके सहयोग से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लैंगिक जनन संपन्न होता है, जिसके फलस्वरूप इन पादपों में फल एवं बीजों का निर्माण होता है। विद्यार्थियों, इन पादपों में फर्टिलाइजेशन के बाद ओवेरी अंडाशय फल का निर्माण कर लेता है तथा ओव्यूल बीजांड सीड का निर्माण कर लेता है। इस कारण बीज फल के अंदर सुरक्षित रहते हैं। इसी कारण से इन्हें कवर्ड सीडेड प्लांट्स आवृत बीजी पादपों के नाम से भी जाना जाता है। विद्यार्थियों, एंजियोस्पर्म ही पृथ्वी पर सबसे विकसित पादप है। इन पादपों को दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं। फर्स्ट है मोनोकोट्स और सेकंड है डाइकोट्स। जैसा आपको बताया कि ये पादप जनन काल में फ्लावर का निर्माण करते हैं। यहाँ पर आपको एक फ्लावर की स्ट्रक्चर के बारे में दिखाया गया है, जिसे डिटेल से हम आगे के व्याख्यानों में पढ़ेंगे।
फ्लावर में चार चक्र होते हैं। सबसे बाहरी चक्र कैलिक्स बाह्य दलपुंज कहलाता है, जिसका प्रत्येक सदस्य सेपल बाह्य दल कहलाता है। सेपल जनरली ग्रीन कलर के होते हैं। सेकंड चक्र होता है कोरोला दलपुंज, जिसका प्रत्येक सदस्य पेटल यानी दल कहलाता है। ये कलर्ड होते हैं, रंगीन होते हैं और इंसेक्ट्स को आकर्षित करने का कार्य करते हैं, जिसके कारण पोलिनेशन, परागण की क्रिया आसानी से संपन्न हो जाती है। पुष्प का तीसरा और कोरोला से भीतर का चक्र है एंड्रोसियम, पुमंग। यह पुष्प का नर जनन भाग है और इसका प्रत्येक सदस्य स्टेमन पुंकेसर कहलाता है। पुंकेसर के एंथर वाले भाग में, परागकोश वाले भाग में परागकणों पोलन ग्रेन्स का निर्माण होता है। विद्यार्थियों, पुष्प का चौथा चक्र सबसे भीतरी चक्र और अंतिम चक्र होता है गाइनोसियम, जायांग। यह पुष्प का मादा जनन भाग, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। इसका प्रत्येक सदस्य कार्पल या पिस्टिल कहलाता है। एक पिस्टिल तीन भागों में बांटी जा सकती है। सबसे आधारी भाग ओवेरी कहलाती है। यह फूला हुआ फ्लास्क के समान भाग है। इसी के अंदर ओव्यूल यानी कि बीजांडों का निर्माण होता है। ओवेरी से ऊपर की तरफ एक नलिकाकार भाग होता है जो स्टाइल कहलाती है और इसका अंतिम भाग, अंतिम भाग स्टिग्मा कहलाता है। विद्यार्थियों, जैसा आपको बताया गया है कि एंजियोस्पर्म को दो भागों में बांट सकते हैं, डाइकोट्स और मोनोकोट्स। हम देखते हैं ये डाइकोट्स और मोनोकोट्स क्या है। यहाँ पर आपको डाइकोट्स और मोनोकोट दोनों के सीड दिखाए गए हैं। डाइकोट के सीड में दो कोटिलिडन्स, दो बीजपत्र विद्यमान होते हैं, जबकि मोनोकोट के सीड में केवल एक ही बीजपत्र विद्यमान होता है।
बीज के अंदर एक भ्रूण, एक एम्ब्रियो संरक्षित रहता है। भ्रूण का अक्ष भ्रूणीय अक्ष एम्ब्रियोनल एक्सिस कहलाता है। भ्रूणीय अक्ष का नीचे की तरफ स्थित भाग रेडिकल मूलांकुर कहलाता है, जो जर्मिनेशन के बाद मूल का निर्माण करता है। भ्रूणीय अक्ष का ऊपरी भाग प्लूमूल कहलाता है, प्रांकुर कहलाता है और यह जर्मिनेशन के बाद प्ररोह तंत्र सूट सिस्टम को जन्म देता है। विद्यार्थियों, आपको बता देना चाहिए, बता देता हूँ कि जब जर्मिनेशन होता है तो सबसे पहले रेडिकल मूलांकुर ही बीज से बाहर निकल करके रूट सिस्टम का निर्माण करती है। अब हम बात करते हैं प्लांट की मॉर्फोलॉजी के बारे में, पादप के बाह्य आकारिकी के बारे में। तो पादप का जो संपूर्ण शरीर है उसको हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला है सूट सिस्टम प्ररोह तंत्र और दूसरा है रूट सिस्टम मूल तंत्र। पादप का पृथ्वी की सतह से ऊपर वाला भाग जो वायु के संपर्क में रहता है प्ररोह तंत्र सूट सिस्टम कहलाता है। सूट सिस्टम में पादप के तने, स्टेम, पत्तियों, लीव्स, पुष्पों, फ्लावर्स, फलों, फ्रूट्स को सम्मिलित किया जाता है। दूसरा रूट सिस्टम मूल तंत्र, यह पादप का अंडरग्राउंड पार्ट है, भूमिगत भाग है जो भूमि के से की सतह से नीचे की तरफ विद्यमान रहता है और पादप को जल व खनिज लवणों का अवशोषण करने तथा पादप को सीधा खड़ा रखने में मदद करता है। यहाँ पादप का सूट सिस्टम प्ररोह तंत्र दिखाया गया है, जिसमें तना, नोड और इंटरनोड, परुसंधि और पर्व में बटा हुआ दिखाया गया है। दो परुसंधियों, दो नोड के मध्य इंटरनोड पर्व विद्यमान होता है। पर्व और परुसंधियों का पाया जाना तने का एक मुख्य लक्षण है।
स्टेम पर, नोड पर लीफ विद्यमान होती है और लीफ के कक्ष में एक बड होती है, एक कलिका होती है, जिसे कक्षीय कलिका एक्सिलरी बड कहा जाता है। यह एक्सिलरी बड विकसित होकर ब्रांच, शाखा या फ्लावर, पुष्प का निर्माण करती है। अब हम देखते हैं रूट सिस्टम के बारे में। तो विद्यार्थियों, जो रूट सिस्टम है वह पादप के भूमिगत भाग को प्रदर्शित करती है। इसके मुख्य लक्षण देखा जाए तो रूट डिसेंडिंग पार्ट है, यानी कि नीचे की तरफ वृद्धि करने वाला भाग है। इट इज़ पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक, यह धनात्मक गुरुत्वानुवर्ती होती है, अर्थात गुरुत्वाकर्षण की दिशा में वृद्धि करती है। इट इज़ पॉजिटिवली हाइड्रोट्रोपिक, यह धनात्मक जलानुवर्ती होती है, यानी कि जल की तरफ वृद्धि करती है। इट इज़ नेगेटिवली फोटोट्रोपिक, यह ऋणात्मक प्रकाशानुवर्ती होती है, अर्थात प्रकाश से विपरीत, अर्थात अंधेरे की तरफ वृद्धि करती है। It develops from the radicle of the embryo during the germination. जब सीड का जर्मिनेशन होता है, बीज का अंकुरण होता है, तो उसके रेडिकल वाले भाग से, उसके मूलांकुर वाले भाग से रूट का निर्माण होता है। जनरली रूट नॉन ग्रीन होती है, हरे रंग की नहीं होती है, लेकिन कुछ पादप ऐसे भी हैं जिनमें रूट ग्रीन कलर की होती है और फोटोसिंथेसिस का कार्य करती है, जैसे सिंघड़ा, ट्रापा और टिनोस्पोरा, नीम गिलोय। अगला लक्षण है कि जो रूट है वह सेकेंडरी और टर्सरी रूट को जन्म देती है। रूट नोड और इंटरनोड में विभक्त नहीं होती है। अब हम देखते हैं टाइप ऑफ रूट सिस्टम के बारे में, मूल तंत्र के प्रकार के बारे में। तो विद्यार्थियों, जो मूल तंत्र है वह दो प्रकार का होता है, टैप रूट सिस्टम, मुसला मूल तंत्र, और फाइब्रस रूट सिस्टम, रेशेदार मूल तंत्र। जो टैप रूट सिस्टम है वह प्राथमिक रूप से मूल के शाखन से द्वितीयक और तृतीयक मूलों में का निर्माण करती है। कभी-कभी इनमें चतुर्थक मूल भी विकसित हो जाती है। इनमें रेडिकल से बनने वाली मूल प्राथमिक मूल कहलाती है। प्राथमिक मूल और उसकी ब्रांचेज, जिसे हम सेकेंडरी रूट, टर्सरी रूट और क्वाटरनरी रूट के नाम से जानते हैं, इनको सम्मिलित रूप से मुसला मूल तंत्र, टैप रूट सिस्टम के नाम से जानते हैं। मुसला मूल तंत्र द्विबीजपत्री पादपों तथा जिम्नोस्पर्म में पाया जाता है। सेकंड है फाइब्रस रूट सिस्टम, रेशेदार मूल तंत्र। इन्हें एडवेंशियस रूट सिस्टम, अपस्थानिक मूल तंत्र के नाम से भी जाना जाता है। इस प्रकार के मूल तंत्र में मूलांकुर से उत्पन्न प्राथमिक मूल अल्पजीवी होती है और शीघ्र ही नष्ट हो जाती है तथा प्राथमिक मूल के स्थान पर स्तंभ के आधारीय भाग से अनेक समान मोटाई की रेशेदार रेशेदार मूलें विकसित होती है। इस कारण इन्हें अपस्थानिक रेशेदार मूलें एडवेंशियस फाइबर फाइब्रस रूट्स भी कहा जाता है। अपस्थानिक मूलें एक बीजपत्री पादपों जैसे प्याज, गेहूँ, नारियल, केला आदि में पाई जाती है। यहाँ पर एक टैप रूट सिस्टम को दिखाया गया है। इसमें देखिए जो प्राइमरी रूट दिखाई गई है, जिसका निर्माण भ्रूणीय अक्ष के रेडिकल मूलांकुर वाले भाग से होता है। प्राइमरी रूट के शाखन से सेकेंडरी रूट बनती है। सेकेंडरी रूट से टर्सरी रूट का निर्माण होता है और टर्सरी रूट से क्वाटरनरी रूट्स का भी निर्माण हो सकता है। प्राइमरी रूट सबसे मोटी होती है, सेकेंडरी रूट उससे पतली और टर्सरी और क्वाटरनरी क्वाटरनरी रूट क्रमशः और भी पतली होती जाती है। अब हम देखते हैं टैप रूट सिस्टम और फाइब्रस रूट सिस्टम में अंतर।
तो पहला अंतर है कि जो टैप रूट सिस्टम है वो डाइकोट्स में पाया जाता है और जो फाइब्रस रूट सिस्टम है वह मोनोकोट्स में पाया जाता है। दूसरा है जो टैप रूट सिस्टम है उसमें एक प्राइमरी रूट होती है, इसके अलावा लेटरल ब्रांचेज होती है जिन्हें सेकेंडरी रूट, टर्सरी रूट आदि के नाम से जाना जाता है। जबकि फाइब्रस रूट्स में समान मोटाई की कई सारी जड़ें एक ही स्थान से निकलती, निकली हुई रहती है। टैप रूट सिस्टम का निर्माण भ्रूणीय अक्ष के रेडिकल से होता है, जबकि फाइब्रस रूट सिस्टम का निर्माण स्टेम और लीव्स से, पत्तियों से होता है। टैप रूट भूमि में काफ़ी गहराई तक वृद्धि करता है, जबकि फाइब्रस रूट सिस्टम पृथ्वी की सतह पर विद्यमान रहता है, भूमि में ज़्यादा अंदर की तरफ नहीं जाता है। विद्यार्थियों, अब हम देखते हैं रूट के विभिन्न क्षेत्रों के बारे में। तो रूट के शीर्ष पर एक टोपी समान संरचना होती है जिसे रूट कैप कहा जाता है। यह रूट के शीर्ष पर विद्यमान विभज्योतकी क्षेत्र मेरिस्टेमेटिक रीजन को सुरक्षा प्रदान करता है। इससे पीछे की तरफ रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी विभज्योतकी क्षेत्र विद्यमान होता है, जिसकी कोशिकाएँ लगातार विभाजन करती रहती है, जिससे रूट की लंबाई में वृद्धि होती है। इससे पीछे स्थित होता है रीजन ऑफ इलोंगेशन, दीर्घीकरण का क्षेत्र। यहाँ पर कोशिकाएँ लंबाई में वृद्धि करती है और जिसके फलस्वरूप मूल की लंबाई में लगातार वृद्धि, जिसके फलस्वरूप मूल की लंबाई में वृद्धि होती है। रीजन ऑफ इलोंगेशन के पीछे रीजन ऑफ मैचुरेशन, परिपक्वन क्षेत्र होता है। इस क्षेत्र में कोशिकाएँ परिपक्व हो जाती है और इस क्षेत्र में कई बारीक बारीक रूट हेयर्स पाए जाते हैं जो जल अवशोषण का कार्य करते हैं। विद्यार्थियों, इस स्लाइड में भी रूट के विभिन्न क्षेत्र को डिटेल में दिखाया गया है। हम अगले लेक्चर में रूट के इन विभिन्न क्षेत्रों का डिटेल में अध्ययन करेंगे। अब हम देखते हैं फंक्शन ऑफ रूट, रूट के कार्य। रूट का पहला कार्य है रूट एब्जॉर्ब water and minerals. यह जल और खनिज लवणों को मृदा से अवशोषित करती है। दूसरा कार्य है it establish the plant in soil. यह पादप को मृदा में स्थापित रखती है। अगला कार्य है, जो ऑर्किड्स प्लांट है उनके अंदर एक विशेष प्रकार की रूट पाई जाती है जिसे आर्द्रताग्राही रूट, हाइग्रोस्कोपिक रूट्स कहा जाता है। ये हवा में लटकी रहती है और वायुमंडल की नमी को अवशोषित करने का कार्य करती है। कुछ पादपों में रूट भोजन का संचय करने का काम करती है। यह रूट भोजन का संचय करके फूल जाती है और जिन्हें हम खाने के रूप में भी काम लेते हैं, जैसे गाजर है, मूली है, शलजम है, शकरकंद है आदि। विद्यार्थियों, मैंने बताया कि कुछ पादपों में रूट हरे रंग की होती है, उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है। इस कारण ये जड़ें प्रकाश संश्लेषण का कार्य भी करती है, जैसे सिंघाड़े और टिनोस्पोरा में। ऐसी जड़ें एसिमिलेटरी रूट, स्वांगीकारी जड़ें कहलाती है। रूट का अगला कार्य है रेस्पिरेशन। मैंग्रोव वेजिटेशन के में विशेष प्रकार की जड़ें होती है जो न्यूमेटोफोर्स कहलाती है। ये न्यूमेटोफोर्स नेगेटिवली जियोट्रॉपिक होती है, भूमि की सतह से ऊपर की तरफ वृद्धि करती है। इन पर कुछ बारीक बारीक छिद्र पाए जाते हैं जिन्हें न्यूमेथोड्स कहा जाता है और इनके द्वारा गैसीय आदान प्रदान किया जाता है। इन जड़ों को रेस्पिरेटरी रूट भी कहा जाता है। Thanks all of you.